नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूँ आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। दोस्तों आज जो फाउंटेन पेन है हमारे पास वो है ये epitome का fountain pen, metallic fountain pen है। इस तरह के बॉक्स में आता है। निकाल लेते हैं बॉक्स को। ये ग्रे कलर का बॉक्स, उसके नीचे निकल के आता है मेन बॉक्स, ब्लैक कलर का बॉक्स है। काफ़ी अच्छा फिनिशिंग में बॉक्स मिल जाता है और इस तरह का ये फाउंटेन पेन है। ये देखिए fountain pen Epitome metallic fountain pen है। इस रेंज में epitome द्वारा पहला फाउंटेन पेन निकाला गया है। आठ सौ रुपये का ये फाउंटेन पेन है। बॉक्स को अलग रख देते हैं हम लोग। और यहाँ पर आप देखिए ये है फाउंटेन पेन। तो Metallic फाउंटेन पेन है, दो कलर्स में आपको मिल जाता है। ये जो rustic blue कलर है इसकी जगह आपको smokey grey कलर भी मिल जाता है। तो ये पूरा मेटल का बना हुआ फाउंटेन पेन है। इसका डिज़ाइन ये देखिए, ये स्क्वायर पैटर्न है बीच में से और दोनों तरफ से राउंड कर दिया गया है, आगे से भी, ऊपर कैप की तरफ से भी और नीचे बैरल की तरफ से भी। पीछे की तरफ बैरल एंड में आपको एक कोनिकल ये देखिए एंड फिटिंग मिल जाती है और ऊपर कैप के एंड में भी एक बैंड मिल जाता है और उसके ऊपर एक जो आपका बैरल का कलर उसी से मैच करती हुई एक फिटिंग मिल जाती है। क्लिप देखिए आप, और क्लिप का थ्रो काफ़ी अच्छा है। ये देखिए काफ़ी अच्छा थ्रो है। उसका कारण ये है कि जो यहाँ पे कटिंग दी गई है एंड में आप देखिए उस कटिंग के कारण ये एक अच्छा थ्रो यहाँ पे मिल जाता है। और ये फिनिशिंग कैप की काफ़ी अच्छी फिनिशिंग है। और यहाँ पे थोड़ा सा आपको ये ब्रश पैटर्न दिखाई पड़ता है, लेकिन इसके ऊपर एक बहुत ही बेहतरीन सी चिकनी सी कोटिंग की गई है। लेकिन यहाँ पे बैरल के साइड में देखिए आपको, जो पहले मैं दिखा देता हूँ आपको अलग से, पहले कैप की बात कर लेते हैं। ये कैप है, इसके बारे में ऑलमोस्ट मैंने आपको बता दिया। मेटेलिक कैप है, अंदर की तरफ फिटिंग आप देखिए ये आपको देखने को मिल जाती है। और ये ओवरऑल बारह बाई बारह का स्क्वायर है, ये बारह एम एम बाई बारह एम एम। यहाँ पे देखिए ये है अपना बैरल। बैरल यहाँ पे खुलता है, ये सेक्शन अलग हो जाता है। पहले हम बैरल की बात कर लेते हैं। ये बैरल आप देख सकते हैं, स्क्वायर पैटर्न आगे की तरफ से बारह बाई बारह एम एम का और पीछे की तरफ ये देखिए ये टेपर कर दिया गया है। तो ये बहुत ही मुश्किल काम है इस तरीके से करना। और अंदर की तरफ जो मेन बॉडी है इसकी, इसका मेटल कौन सा है ये आइडिया नहीं है मुझे, लेकिन उसके ऊपर एक ये शीट चढ़ाई गई है जो rustic blue कलर जिसके ऊपर है। थोड़ा सा यहाँ पे जो प्रेस फिट किया गया है उसके निशान आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। हल्का हल्का सा ये देखिए जो दबाया गया होगा उसके निशान यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और ये फिनिशिंग भी उतनी अच्छी मुझे थोड़ी सी लगी नहीं है, ये एक थोड़ा सा प्रॉब्लम इसके मैन्युफैक्चरिंग का है। और यहाँ पे जो मेन बॉडी है और ऊपर की तरफ सीट है, इसके बीच में थोड़ा सा गैप आपको देखने को मिल जाएगा। ये यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो ये भी एक थोड़ा सा इसमें फिटिंग का प्रॉब्लम है, बाकी फाउंटेन पेन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और सेक्शन की बात कर लेते हैं, ये सेक्शन है आपका, टेपर सेक्शन आपको मिल जाता है, पाँच साइज का निब मिल जाता है और ये एक अच्छी सी फीड आपको मिल जाती है। तो सेक्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये आपका जो है एक इसके साथ सिंपल सा कन्वर्टर जो मोस्टली फाउंटेन पेन में आपको इंडियन फाउंटेन पेन में मिलता है, उसी तरह का एक कन्वर्टर आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये है ओवरऑल फाउंटेन पेन। अब इसका एक राइटिंग सैंपल ले लेते हैं और फिर हम कंपैरिजन करेंगे इसका ये कैन राइट के एम्परर से। ये एक हमारे व्यूअर हैं जिन्होंने गुजारिश की है कि इससे थोड़ा सा इसका कंपैरिजन हम कर दें। तो पहले एक राइटिंग सैंपल ले लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों आप यहाँ पे राइटिंग देख सकते हैं, ये मीडियम साइज़ का निब मिलता है, आपके पास कोई चॉइस नहीं है, केवल मीडियम साइज़ का ही निब आपको इसमें मिलने वाला है। और जो निब की बात करें तो this is not smoothest nib, average सा निब है इसमें, बहुत ज़्यादा स्मूथ आपको निब इसमें नहीं मिलने वाला है। Fountain pen okay okay fountain pen है। इस रेंज के अंदर आठ सौ रुपये इसकी एम आर पी है, उस हिसाब से इस रेंज में आपको काफ़ी फाउंटेन पेन मिल जाने वाले हैं। तो ये fountain pen eye catching fountain pen है, इसके अंदर कोई डाउट नहीं है। Metallic फाउंटेन पेन है, सालों साल चलने वाला फाउंटेन पेन है, इसमें भी आपको कोई दो राय नहीं है। लेकिन इसका जो निब है वो एक एवरेज निब है, बहुत बढ़िया निब मैं इसको नहीं बोलूँगा। अब बात कर लेते हैं इसके साथ जो फाउंटेन पेन आता है वो है कैन राइट का कंपैरिजन करने के लिए बोला था। तो दोनों दो दोनों अलग अलग लीग के फाउंटेन पेन है। ये जो फाउंटेन पेन है काफ़ी भारी फाउंटेन पेन है, इसका केवल जो वेट है इस बैरल का ही वही 28.4 ग्राम है, तो काफ़ी भारी इसका वेट आपको मिल जाता है। जबकि आपका ये है, ये आपका केवल 15.7 ग्राम का है, तो ये आपका ज़्यादा बैलेंस फाउंटेन पेन है। लॉन्ग राइटिंग में ये आपको सपोर्ट करने वाला है।
जबकि आपको अपने अगर शो के हिसाब से लिखना है तो कैन राइट का एम्परर आपके लिए बेहतरीन है।
अगर बात करें निब की तो definitely Kanwrite much ahead from the Epitome fountain pen. इनका जो ये निब है ये छः साइज का निब है और बहुत ही बेहतरीन निब ये मेरे हिसाब से है, बहुत ही बेहतरीन और बहुत स्मूथ ये फाउंटेन पेन चलता है। तो इस हिसाब से अगर एक दूसरे को रिप्लेस करना चाहें तो मेरे हिसाब से ये रिप्लेसेबल नहीं है, क्योंकि इसका लीग अलग है फाउंटेन पेन का और इसका लीग फाउंटेन पेन का अलग है।
निब के हिसाब से जाना है तो इसके हिसाब से जाइए, बैलेंस फाउंटेन पेन लेना है मेरे हिसाब से, और eye catching metallic fountain pen है ना तो इसके साथ भी आप जा सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का रिव्यू। अगर आपको मेरा रिव्यू पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को। हम फिर मिलेंगे इसी तरीके से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।